अलो विवर्स, वेलकम तो माई चैनल, आज का प्लान एक छोटा सा वन बेदरूम का होस प्लान है जो की 312 स्क्वार फिट का प्लान है, वेस्ट फेसिंग का प्लान है आज का प्लान का प्लाट एरिया 13 फिट इंटु 24 फिट का है इस फिल्दिंग में इस्ट्यार के नीचे से एंट्री होगा इधर मेन एंटिगेट है, जो की मेन एंटिगेट का मेजरमेंट 4 फिट का है एंड हाइड 6 फिट 5 इंच का है इस फिल्दिंग में ग्राउन लेवेल से प्लीन थाइट 2 फिट है अब ground level से plain side आप अपने इंसब से रख सकते हैं तो इधार से anti होने के बाद आप steer area में आएंगे चुकि आप इसी चरह steer दी कर सकते हैं steer area का measurement इधार 11 feet 3 inch का है और इधार 6 feet का है तो steer का width 3 feet का है thread 9 inch का है और राइजर 6 inch का है तो इधार kitchen है क्योंकि kitchen का measurement इधार 5 feet 9 inch का है और इधार 9 feet का है तो kitchen का ventilation के लिए front side में एक 4 by 4 feet का window भी provide किया गया है तो उसके बाद इधार एक common toilet है क्योंकि common toilet का measurement इधार 5 feet 9 inch का है और इधार 4 feet का है तो उसके बाद इधार एक bedroom है जो कि bedroom का measurement इधार 12 feet 2 inch का है और इधार 9 feet का है तो इस बेट में proper ventilation के लिए दोनों side में 4 by 4 feet का दो window भी provide किया गया है तो दोस्तो आज का plan आपको कैसा लागा आप comment करके जुरूर बताए प्लैन पसंद आए तो वीडियो को जुरूर एक लाइक कर दीजिए तो आप इस plan को करने के लिए आपको एप्ट्रॉक्स high black cost पड़ेगा तो इस plan में आप दोरा बहुत change करना चाहते हैं तो आप अपने जब से change भी कर सकते हैं नहीं तो आप इसी तरह इस plan को भी कर सकते हैं तो चलिए आप देख लेते हैं इस building का column लेए उर तो आप देख सकते हैं इस building का column लेए उर तो इस plan में total 9 column है column का size 10 inch into 10 inch का है एंड इस building में all while 5 inch का है तो दोस्तो आप चैनल में नया है तो चैनल को जुरू सब्सक्रेब करके बेल आइकोन प्रेस करना ना बोलिये तो मैं इसी तरह house plan लेके आऊंगा तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में